ओम मृत्युंजय mahadev त्राहि माम शरणागतम जन्म मृत्यु जरा व्याधिम पीड़ितम कर्म बंधनः। mahadev का मंत्र महामृत्युंजय हर तरह के कष्ट से मुक्ति और सुख प्राप्ति का महा उपाय। इस वीडियो में मैं इस मंत्र के लाभ और मेरी गुरु परंपरा से प्राप्त इस मंत्र की साधना vidhi बताऊंगा, जिसे करके मुझे शिव कृपा प्राप्त हुई। ओम नमः शिवाय। मैं अंशुमान आपका स्वागत करता हूं। mahamrityunjaya mantra ऋग्वेद के सातवें मंडल उनसठवें सूक्त का बारहवां श्लोक और यजुर्वेद की रुद्राध्यायी में दिया हुआ मंत्र ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान मृत्योर्मोक्षीयमामृतात्। हम उन त्रिनेत्रधारी शिव की पूजा करते हैं जो सुगंधित हैं और हमारा पोषण करते हैं। जैसे खीरा या लौकी पक कर अपने तने के बंधन से मुक्त होकर अलग हो जाता है, वैसे ही हम मृत्यु के बंधन से मुक्त हो जाएं, लेकिन अमरता से दूर न हों। महामृत्युंजय साधना जीव के शिव बनने की यात्रा है। इस वीडियो में मैं इस मंत्र के लाभ, संख्या, साधना vidhi, सावधानी पर विस्तार से चर्चा करूंगा और यह भी बताऊंगा कि इसे कैसे सिद्ध किया जा सकता है। सबसे पहले लाभ। दो तरह के लाभ बताए गए हैं, सांसारिक और आध्यात्मिक। सांसारिक लाभ जैसा कि सभी जानते हैं, कोई गंभीर बीमारी हो तो महामृत्युंजय मंत्र की उपासना, साधना, अनुष्ठान करना चाहिए। सिर्फ इतना ही नहीं, यह मृत्यु तुल्य कष्टों से बचने के लिए भी बताया जाता है और दरिद्रता दूर करने के लिए भी। मृत्यु तुल्य कष्ट कई तरह के हो सकते हैं। शास्त्र कहते हैं आठ तरह की मृत्यु होती है। शरीर की मृत्यु उनमें से सिर्फ एक है। इसीलिए हम दीपावली में अष्टलक्ष्मी की पूजा करते हैं। गजलक्ष्मी, धन लक्ष्मी, धान्य लक्ष्मी, संतान लक्ष्मी, यानी वह लक्ष्मी जो हमें सब रूप से पुष्ट करें। इसी तरह शिव भी पुष्टि के कारक हैं, इसीलिए तो सुगंधिम पुष्टिवर्धनम कहा जाता है। तो सिर्फ मृत्यु और बीमारी के लिए ही नहीं, वह तो अधिक प्रसिद्ध है, लेकिन हर तरह के कष्ट से मुक्ति के लिए भी महामृत्युंजय की साधना की जाती है। तो यानी गंभीर बीमारी, अकाल मृत्यु, जेल मुकदमे का भय, धन हानि का भय, ग्रह बाधा जैसे शनि, मंगल, राहु, केतु से शांति के लिए, नाड़ी दोष से बचने के लिए, काल सर्प दोष, इन सब बातों से बचने के लिए भी महामृत्युंजय मंत्र की साधना करते हैं। इसके अलावा किसी तरह की तंत्र प्रयोग या तंत्र बाधा आप पर हो रही है, किसी ने नुकसान करने के लिए कुछ अनुष्ठान किया, उससे भी बचने के लिए आप कर सकते हैं इसका जाप, यानी मारण, मोहन, सम्मोहन, उच्चाटन, किसी तरह के तंत्र प्रयोग से स्वयं की सुरक्षा करने के लिए भी आप इसका जप कर सकते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि देखिए, जैसे ही आप mahadev का यह महामंत्र करते हैं तो शिव के गण आपकी ओर आकर्षित हो जाते हैं। शिव के 8 भैरव हैं और उनके अधीन 64 भैरव हैं। वह आपको सुरक्षा देने लगते हैं, आपके साथ चलने लगते हैं, आपका कल्याण करते हैं। आध्यात्मिक लाभ क्या होते हैं? जैसा मैंने कहा था, यह शिव की प्राप्ति का मंत्र है। तो पुराण कहता है, शिव पुराण भी कहते हैं और भी पुराण, कि 4 लाख महामृत्युंजय मंत्र किए जाएं तो स्वप्न में शिव जी दर्शन देते हैं। 5 लाख महामृत्युंजय मंत्र vidhi पूर्वक किए जाएं तो शिव के साक्षात दर्शन मिलते हैं। मैं इस बात का अनुभव से आपको बता सकता हूँ, इस विषय पर अधिक तो अपने अनुभव नहीं बता सकता, लेकिन यह ज़रूर कह सकता हूँ, शास्त्रों में अभी तक मैंने जितनी बातें बताई हैं, जो लिखी हैं, वह सत्य हैं। जब आप अनुष्ठान करेंगे, साधना करेंगे गुरु आज्ञा से, सिद्धि करेंगे, तो आपको अपने आप इन बातों का अनुभव हो जाएगा। तब तक यह सिर्फ किताबों में लिखी बातें हैं या किसी से कही गई कथा है। स्वयं करिए। अब इसके अलावा हम क्या कर सकते हैं, संख्या कितनी होनी चाहिए? तो किसी तरह का भय हो, आसन्न संकट हो, यानी आया हुआ संकट, क्लियर एंड प्रेजेंट डेंजर, तो 1100 की मात्रा में, संख्या में आप मृत्युंजय जप कीजिए। इसके अलावा अगर अकाल मृत्यु का भय आ चुका है सामने, कोई बड़ी बीमारी है, तो फिर आप 64,000 या 1,25,000 की संख्या में जप करें या अनुष्ठान करवाएं, स्वयं नहीं कर सकते हैं तो। कब करना चाहिए? प्रतिदिन की पूजा vidhi में आप इसे शामिल कर सकते हैं, दैनिक साधना की तरह। अगर आप प्रतिदिन नहीं कर सकते हैं तो फिर आप विशेष समय में यह साधना कर सकते हैं। वह समय ऐसे हो सकते हैं जैसे महाशिवरात्रि, मास शिवरात्रि, सावन का महीना, गुरु पूर्णिमा, नवरात्रि, दिवाली, ग्रहण काल, संक्रांति काल, विशेष नक्षत्रों में, जन्मदिन पर। अगर आप प्रतिदिन कर रहे हैं तो फिर एक निश्चित संख्या में करना पड़ेगा। विशेष समय में अगर आप करते हैं जो मैंने बताए थे, तो आप अपनी श्रद्धा और समय के मुताबिक जितनी संख्या चाहें कर सकते हैं। जैसे ग्रहण काल में या दिवाली की रात्रि में अगर हम 2-3 माला भी कर लेते हैं तो बहुत बार देखा गया बहुत अधिक फल मिलते हैं। या महाशिवरात्रि के दिन अगर आपने 5 माला कर ली महामृत्युंजय की, तो बाकी समय की 50,000 माला के जप के बराबर फल मिल जाता है एक दिन में। तो कुछ समय होते हैं जो सिद्ध समय माने जाते हैं, तो उन समयों में इसका विशेष लाभ उठाइए। आगे अब और vidhi बताने से पहले एक आपसे विनम्र निवेदन, अभी तक अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो कृपया इसे लाइक शेयर कर सकते हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्रिप्शन बटन के साथ लगी घंटी को भी दबा सकते हैं। इस मंत्र का जप रुद्राक्ष की माला पर किया जाता है।
मंत्र जप करते समय अगर आपके शरीर पर एक रुद्राक्ष माला भी हो तो वह माला विशेष शक्ति संपन्न हो जाती है। मैं एक मुखी से लेकर अठारह मुखी तक की रुद्राक्ष माला पहनता हूँ। इसमें दो रुद्राक्ष विशेष हैं, जैसे यह सोलह मुखी रुद्राक्ष, इसे हम महामृत्युंजय रुद्राक्ष कहते हैं। यह भगवान महामृत्युंजय का ही रुद्राक्ष दिखाता है। हर रुद्राक्ष के देवता अलग होते हैं, ग्रह भी अलग होते हैं। सोलह मुखी रुद्राक्ष महामृत्युंजय का होता है और यह मैं अट्ठारह मुखी रुद्राक्ष पहनता हूँ। यह गायत्री देवी का रुद्राक्ष है, वेद माता है गायत्री। तो सोलह मुखी और अट्ठारह मुखी रुद्राक्ष अगर आप पहनेंगे और तब जप करेंगे तो बहुत अधिक लाभ मिलेगा। शास्त्र कहते हैं जो व्यक्ति सोलह मुखी रुद्राक्ष पहनता है और शिव की भक्ति करता है, अगर वह महामृत्युंजय मंत्र रोज ना भी जपे तो भी उसे महामृत्युंजय मंत्र जपने का फल मिलता है। रुद्राक्ष की इतनी बड़ी महिमा है। रुद्राक्ष ग्रहों को भी कंट्रोल करते हैं। मेरे चैनल पर ज्योतिष के सैकड़ों वीडियोस हैं, मैंने रुद्राक्ष पर भी वीडियो बनाया है। अभी आप उसका एक स्क्रीनशॉट देख रहे होंगे। इस वीडियो का लिंक मैं इसी वीडियो की समाप्ति पर दे दूंगा। जब यह समाप्त होगा आपको दिख जाएगा, आप चाहें तो उसे देख सकते हैं। उसमें मैंने बहुत विस्तार से बताया है किस राशि के व्यक्ति को कौन सा रुद्राक्ष पहनना चाहिए, कौन सी समस्या में कौन से रुद्राक्ष को पहनने से लाभ होता है, तो आप वह वीडियो देख सकते हैं। अब सावधानी पर बात करते हैं। रुद्राक्ष की माला भी मिल गई, मंत्र भी आगे मैं बता दूंगा, लेकिन अगर आप सावधानियों पर ध्यान नहीं देंगे तो फिर मंत्र का प्रभाव नहीं मिलेगा, साधना निष्फल हो जाएगी। तो ज्योतिष के साथ-साथ मंत्र विज्ञान पर भी बहुत सारी किताबें हैं। दो मंत्र शास्त्र के प्राचीन ग्रंथ हैं, मंत्र महोदधि और मंत्र महार्णव। उनमें ऐसा कहा गया है कि 44 तरह के मुख्य दोष होते हैं मंत्र जप करते समय। मैं सब नहीं बताऊंगा, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। प्रमुख दोष बता देता हूं और कैसे बचें वह बता देता हूं, जिससे आपकी साधना फलित हो जाए। देखिए, प्रमुख दोष हैं शरीर और आसन अशुद्धि होना, इसके अलावा विधि पूर्वक जप नहीं करना, बिना गुरु की आज्ञा के जप करना, अनमने भाव से जप करना, अनियमित रूप से जप करना, धारण करने की माला से जप करना, बिना माला को गोमुखी में रखे हुए यानी कपड़े की थैली में रखे बिना उसे बाहर खुला रख के जप करना, ऐसे सभी जप का फल ब्रह्म राक्षस ले जाते हैं और इंद्र ले जाते हैं। अगर आप बिना आसन पर बैठे जप करते हैं तो आसन अशुद्ध होने से आपका आपको फल नहीं मिलेगा। आप कहेंगे मैं जप तो करता हूं, लेकिन आपको फल नहीं मिलेगा। इसी तरह यह मंत्र जप करने के बाद या कोई भी पूजा पूरी करने के बाद अगर आप आसन से उठते हैं और आसन के नीचे आपने जल रख कर उस जल को सर पे वापस लगाकर ओम इंद्राय नमः, ओम शक्राय नमः यह दो मंत्र नहीं बोले तो भी आपको मंत्र जप का फल नहीं मिलता है। इस सारे मंत्र का फल इंद्र लेकर चले जाते हैं, उन्हें ब्रह्मा का आशीर्वाद है। तो आप पूजा करेंगे और फल इंद्र को मिलेगा। तो ऐसी बहुत सारी बातें हैं, इनसे आपको बचना चाहिए। इसके अलावा कुछ योनियाँ ऐसी होती हैं जो बड़ी शक्तिशाली मानी जाती हैं। जैसे कोई ब्राह्मण अगर होता है या कोई बहुत शक्तिशाली साधक है, उससे कुछ भूल हुई, मर गया, अब वह ब्रह्म राक्षस बन जाता है। आप बिना विधि, बिना अपने आप को सुरक्षा घेरे में लिए हुए, जो मैं आगे बताऊंगा, आप विधि करेंगे तो सबका फल ब्रह्म राक्षस लेके चला जाएगा, आपको कुछ नहीं मिलेगा। तो यह मुख्य दोष हो गए। अब बचाव कैसे करें, कुछ बता बचाव बता देता हूं। जैसे सबसे पहला, बिना गुरु आज्ञा के जप करना एक बड़ा दोष माना जाता है, लेकिन इस कलयुग में सबको गुरु भी नहीं मिल पाते हैं। अब क्या करेंगे? तो अपने माता-पिता से आज्ञा लीजिए। शास्त्र कहते हैं माता-पिता भी गुरु के समान है। माता-पिता किसी के ना हो तो, तो फिर शिव से आज्ञा ले लीजिए। शिव से मन ही मन प्रार्थना कीजिए, मैं आपका मंत्र करना चाहता हूँ, आदेश दीजिए, आशीर्वाद दीजिए। शिव क्यों मना करेंगे? आप भक्ति करेंगे तो शिव जरूर प्रसन्न हो जाएंगे। इसके अलावा जैसा मैंने बताया, माला झोली में रखकर करना चाहिए, आसन शुद्धि होनी चाहिए, शरीर शुद्धि, वह तो बातें सामान्य हैं ही। इसके अलावा यह तो बताने की ज़रूरत ही नहीं है कि जब आप यह जप करें तो सामने मुख्य रूप से शिव की कोई मूर्ति या चित्र होना चाहिए, ना भी हो तो मानसिक रूप से आप जप कर सकते हैं। धूप दीप जलाकर ही पूजा करें तो अच्छा है। अब मंत्र क्या है यह बताता हूँ, फिर साधना विधि बताऊंगा। शास्त्रों में कई तरह के महामृत्युंजय मंत्र या मृत्युंजय मंत्र, संजीवनी मंत्र बताए गए हैं। पहला है ओम जूम सह, इसे हम लघु मृत्युंजय कहते हैं। दूसरा है ओम होम जूम सह। तीसरा है जो हम सभी जानते हैं, पसंद करते हैं, ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वा रुकमिव बंधनान मृत्योर्मोक्षीयमामृतात्। चौथा है जिसे मैं करता हूं, जो मेरे गुरुजी ने मुझे बताया है और जो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं, वह है गायत्री महामृत्युंजय। इसमें गायत्री मंत्र और मृत्युंजय मंत्र को हम मिला देते हैं। ओम होम जूम सह ओम भूर्भुवः स्वः ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान मृत्योर्मोक्षीयमामृतात् ओम स्वः भुवः भूः ओम सह जूम होम ओम। यह एक बार हुआ। अब आप एक माला करेंगे तो 108 बार इसे पढ़ना पड़ेगा। तो इसमें छह बार ओम का प्रयोग हुआ है। इसे हम छह ओंकार युक्त प्रणव मंत्र महामृत्युंजय गायत्री कहते हैं। इसका सबसे अधिक फायदा मेरे गुरुजी बताते थे। ऐसा क्यों है? देखिए, ऋग्वेद के दो सबसे बड़े मंत्र कहे गए महामृत्युंजय और गायत्री। महामृत्युंजय मंत्र में 33 अक्षर हैं जो 33 कोटि देवताओं को दिखाते हैं। कोटि यानी करोड़ भी होता है और प्रकार भी होता है, टाइप। तो अक्सर लोग कह देते हैं हिंदू धर्म में 33 करोड़ देवी देवता है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। 33 तरह के देवी देवता हैं। 8 वसु, 11 रुद्र, 12 आदित्य, 1 प्रजापति, 1 षटकार, यह 33 देवता हो गए। गायत्री मंत्र में 24 अक्षर होते हैं। कौन से अक्षर होते हैं? 24 तत्वों को दिखाते हैं। 24 तत्वों में 5 प्रकृति तत्व, भूमि, जल, वायु, अग्नि और आकाश। इसके अलावा 5 तन्मात्रा, 5 ज्ञानेंद्रिय, 5 कर्मेंद्रिय, मन, अहंकार, महत्तत्व और मूल प्रकृति। तो जब हम गायत्री महामृत्युंजय करते हैं तो इसमें 33 देवताओं की और प्रकृति के 24 तत्वों की साधना पूरी हो जाती है। कितनी बड़ी बात है। गायत्री मंत्र ऋग्वेद के तीसरे मंडल के 62वें सूक्त का 10वां श्लोक है। वहीं मृत्युंजय मंत्र ऋग्वेद के ही 7वें मंडल के 59वें सूक्त का 12वां श्लोक है। तो इन दोनों का कॉम्बिनेशन हो गया। अब देखिए कितनी अच्छी बात है, वेदों के दो सबसे बड़े मंत्र का आपस में मिलन हुआ। इससे बड़ा मंत्र मैं नहीं जानता हूँ कोई हो सकता है। वैसे तो सभी मंत्र बहुत बड़े हैं, सभी की अपनी अपनी महत्ता है, लेकिन जब हम शिव के मंत्रों की बात करते हैं तो मृत्युंजय मंत्र, उसमें भी गायत्री महामृत्युंजय, मेरे इसके अपने बहुत बड़े अनुभव हैं। गुरु कृपा से, गुरु आशीर्वाद से, गुरु से प्राप्त जो साधना है, जो मैं कई सालों से करता हूँ, उससे मुझे बहुत लाभ हुआ है। शिव की विशेष कृपा मुझे मिली है। बता नहीं सकता हूँ, यह अप्रोप्रिएट नहीं होगा बोलना कि मुझे क्या मिला, अपनी साधना के अनुभव तो नहीं बता सकते, लेकिन शिव कृपा मिली, यह इतना आप ज़रूर समझिए। तो आप यह विश्वास रख सकते हैं कि सबको शिव कृपा मिल सकती है जो साधना करता है। तो अब मैं महामृत्युंजय मंत्र की साधना विधि बताऊंगा, जो मेरे गुरुजी ने मुझे बताई और जो शिव पुराण में दी गई है। इस मंत्र विधि में जो मैं साधना के स्टेप्स बताऊंगा, उनमें जिन मंत्रों की चर्चा करूंगा, जो मैं बोलूंगा, उन्हें आप स्क्रीन पर लिखा हुआ भी देख सकते हैं। मैं उनका पिक्चर आपको दे दूंगा, आप चाहें तो उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और चाहें तो प्रिंट आउट भी निकलवा कर रख सकते हैं, जैसा आप उचित समझें। मंत्र देखिए, जब कोई भी मंत्र हम जपते हैं तो उसके 5 अंग होते हैं। सबसे पहले हम संकल्प लेते हैं कि हम हैं कौन। हम ईश्वर को अपने आप को इंट्रोड्यूस कराते हैं, यानी बताते हैं हम हैं कौन। वैसे ईश्वर सबको जानते हैं, लेकिन एक विधि की जब बात होती है तो सबसे पहले हम अपने बारे में बताते हैं और फिर संकल्प लेते हैं कि इस मंत्र जाप से हमारी इच्छा क्या है, उम्मीद क्या है, हम किस लिए कर रहे हैं। दूसरी बात, हम विनियोग करते हैं। तीसरा, न्यास करते हैं। चौथा, मूल मंत्र का फिर एक माला, दो माला जितना हो उतना जप करते हैं। पांचवा, क्षमा प्रार्थना करते हैं। तो एक एक करके शुरू करते हैं। सबसे पहले संकल्प। संकल्प करते समय हाथ में जल ले लीजिए और ऐसा कहिए जैसा मैं बताता हूँ। ये जब मैं बोलूँगा मंत्र, इसका स्क्रीनशॉट भी अभी आपको दिख जाएगा, थोड़ी देर के लिए मैं डाल दूंगा, आप उसे रोककर चित्र ले सकते हैं। सबसे पहले अपना नाम और गोत्र। नाम जैसे मैं अपने बारे में बता देता हूँ, मेरा नाम अंशुमान है और मेरा गोत्र वत्स है, तो मेरे वत्स ऋषि थे, उनके गोत्र से मैं हूँ। आप अपना नाम और अपने ऋषि का गोत्र लीजिए। तो उच्चारण के लिए मैं बता देता हूँ कैसे करना है। जैसे हाथ में जल लिया, ऐसे बोलना है। अहम वत्स गोत्रस्य अंशुमान शर्मणो मम जन्म कुंडल्याम वर्ष कुंडल्याम गोचरे च अरिष्ट स्थान स्थितानाम आदित्यादि ग्रहाणाम अशुभ फल निवृत्ति पूर्वकम शुभ स्थान स्थितानाम ग्रहाणाम च शुभ फल प्राप्तिये मम शरीरे उत्पन्नोत्पत्तिमान अखिल अरिष्ट निवृत्तिये श्री महामहामृत्युंजय प्रसादात श्री महामहामृत्युंजय प्रत्यर्थंच अष्टशत संख्याकम श्री महामहामृत्युंजय जपम करिष्यामि। तो आप यह मंत्र देख सकते हैं, स्क्रीन पर लिखा हुआ, ऐसे ही आप कर सकते हैं। उसके बाद हाथ में जो जल लिया था ना संकल्प का, उसे नीचे गिरा दीजिए जमीन पर और तीन बार कहिए विष्णु विष्णु विष्णु। शिव को विष्णु बहुत प्रिय हैं, विष्णु का नाम लेंगे शिव को प्रेम मिलेगा। तो तीन बार विष्णु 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 करके जल समर्पित करने के बाद संकल्प लीजिए, भगवान विष्णु शिव से प्रार्थना कीजिए। आप यह मंत्र किस लिए कर रहे हैं, आपकी इच्छा क्या है, आध्यात्मिक हो या शारीरिक हो, सांसारिक हो, जो भी है, आप उनके चरणों में निवेदन करिए। वैसे भी देखिए मंत्र के अभी शुरू में हमने क्या पढ़ा था संकल्प में, सतत आरोग्य फल प्राप्ति, हमेशा आरोग्य मिलता रहे और सभी ग्रहों की शांति हो पूरे वर्ष का। तो इसमें तो बहुत कुछ संकल्प आपका वैसे ही हो गया। देखिए इस मंत्र के कितने लाभ हैं। इसके बाद हमको क्या करना है, अब हमें विनियोग करना है। विनियोग का मतलब क्या होता है, डिवोशन, रेवरेंस, सम्मान देना, विनय करना। विनियोग का मतलब विनय देना होता है। किसको? उन ऋषियों को जिन्होंने हमें यह मंत्र दिया। कौन थे? वामदेव हैं, कहोल हैं, वशिष्ठ इस मंत्र के ऋग्वेद के दृष्टा ऋषि माने जाते हैं। तो हम क्या कहेंगे, महामृत्युंजय मंत्र के दृष्टा ऋषि वशिष्ठ जी हैं। तो हम विनियोग करेंगे। क्या विनियोग करेंगे? अस्य श्री महामहामृत्युंजय मंत्रस्य वामदेव कहोल वशिष्ठा ऋष्यः पंक्ति गायत्री अनुष्टुप छंदांसी श्री सदाशिव महा महामृत्युंजय रुद्रो देवता श्री बीजम ह्रीम शक्ति मम अभिष्ट सिद्ध्यर्थे जपे विनियोग। यानी इस मंत्र में ह्रीम शक्ति है और जो बीज रूप में स्थित है इसमें। इसके अलावा यह मंत्र जो है उसके देवता जो हैं ऋषि हैं, वामदेव हैं, कहोल हैं, वशिष्ठ हैं, उनकी हम अभ्यर्थना करते हैं, यानी उन्हें हम नमस्कार करते हैं, हम उन्हें अपनी ओर आकर्षित करते हैं जिससे वो हमें आशीर्वाद दें ताकि हम सफलतापूर्वक इस मंत्र की साधना कर सकें। तो हमने ऋषियों को भी प्रणाम कर लिया विनियोग करके, अब हम न्यास करेंगे। न्यास क्या होता है? न्यास यानी मंत्र के अलग-अलग हिस्सों को अपने शरीर के अलग-अलग हिस्सों में स्थापित करना। मंत्र का जो शरीर है, हमारा शरीर भी वही बन जाए, तो हम मंत्रमय बन जाए, इसी को न्यास कहते हैं। न्यास का मतलब होता है स्थापना करना, बिठाना। तो मंत्र को अपने शरीर पर बिठाइए। कैसे, बता देता हूँ। सबसे पहले बोलिए ओम वशिष्ठ ऋषि नमः शिरसी, यानी सिर को, सर को टच कीजिए ऐसा बोलते हुए। आपको स्क्रीन पर दिख जाएंगे ये सब, मेरे स्टेप्स आप फॉलो कर लीजिएगा। ओम अनुष्टुप छंद से नमः ऐसा बोलकर मुखे, मुंह को ऐसे ढकिए। ओम त्रयंबक पार्वती देवताय नमः गुह्ये, अपने प्राइवेट पार्ट्स को, प्रजनन अंगों को छूइए। उसके बाद आपने उन अंगों को छुआ तो हाथ को धोना पड़ेगा, तो एक थोड़ा सा हाथ धो लीजिए। उसके बाद ओम शक्तिये नमः पादयोः, यानी पैरों को फिर छुइए। उसके बाद क्या करना होगा, अब हमें कर न्यास करना होगा, यानी हाथ को। तो हाथ में हम क्या करेंगे, सबसे पहले बोलेंगे ओम तत्सवितुर्वरेण्यम अंगुष्ठाभ्याम नमः, तो ऐसे अंगूठे को छुइए। उसके बाद ओम त्र्यंबकम यजामहे तर्जनीभ्याम नमः, पहली उंगली को। उसके बाद ओम भर्गो देवस्य धीमहि मध्यमाभ्याम नमः। उसके बाद ओम सुगंधिम पुष्टिवर्धनम अनामिकाभ्याम नमः। उसके बाद धियो यो नः प्रचोदयात् कनिष्ठिकाभ्याम नमः। ये पांचों उंगली हो गई। उसके बाद लास्ट में ओम उर्वारुकमिव बंधनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात् इति करतल कर पृष्ठाभ्याम नमः, यानी हाथ के इस हिस्से को आपको छूना होगा। उसके बाद अब क्या करना है हमको, अब इसके बाद हमको हृदय आदि अंगों का न्यास करना है। तो सबसे पहले ओम तत्सवितुर्वरेण्यम हृदयाय नमः, अपने हृदय पर हाथ रखिए। उसके बाद ओम भर्गो देवस्य धीमहि शिखाय वखट, अपनी शिखा को छूइए। उसके बाद ओम सुगंधिम पुष्टिवर्धनम कवचाय होम, ऐसे कवच की तरह अपने आप को प्रोटेक्ट कीजिए। उसके बाद ओम धियो यो नः प्रचोदयात नेत्रत्रयाय वौखट, ऐसा बोलते हुए तीनों आंखों को, बीच की आंख, दोनों आंख को ऐसे उंगली रखिए तीनों पे। उसके बाद ओम उर्वारुकमिव बंधनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात् ऐसा बोलते हुए अस्त्राय फट, यानी कोई हमें शक्ति, बुरी शक्ति अगर हम पर अटैक करना चाहती है जब हम साधना कर रहे हैं तो उससे हमारी रक्षा हो। यह पद्धति हो गई। इसके बाद अब हम शिव जी का मानसिक रूप से ध्यान करेंगे। उनका मंत्र बताता हूं जो शिव पुराण में दिया है, स्क्रीन पर भी दिखेगा। चंद्रार्क अग्नि विलोचनम स्मित मुखम पद्मदयांतः स्थितं मुद्रापाश मृगाक्षम सूत्र विलसत्पाणिम हिमांशु प्रभम कोटि इंदु प्रगलत सुधा प्लूत तनुम हारादिभूषोज्ज्वलम कांत्या विश्व मनोहरम पशुपति मृत्युंजयम भावयेत। ऐसा शिव जी की उपासना कीजिए, यानी शिव का ये स्वरूप है, मानसिक रूप से ध्यान कीजिए। उसके बाद माला लीजिए। अब माला जो है वह आपकी अपनी माला होनी चाहिए, आपकी माला से दूसरा कोई जप ना करे। इसे हम इस सुमिरनी या गोमुखी में भी रखते हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। अब माला की भी पूजा करनी है, कैसे बोलना है माला को? ओम माले माले महामाये सर्वशक्ति रूपिणी चतुर्वर्गस्तै नस्तम तस्मान्मे सिद्धदा भव। ओम होम अक्षमालाय नमः ओम अविघ्नं कुरु मालत्वं जप काले सदा मम त्वं बीजं सर्वमंत्राणाम इष्ट सिद्धि करी भव त्वं माले सर्वदेवानां प्रीतिदा शुभदा भव गुह्याति गुह्य गोप्ता गृहणास्मृतकृतं जपम सिद्धिर्भवतु मे देव तत्प्रसादान महेश्वरी। यानी हे माला, हे माता, हमें सिद्धि दीजिए। पूरे संस्कृत के मंत्र का अर्थ बताऊंगा तो बहुत लंबा हो जाएगा, समझ लीजिए। माला की हम उपासना कर रहे हैं कि तुम्हारे अंदर ही सारी शक्तियां होती हैं, तुम ही सब देने वाली हो। तो माला महामाए सर्वशक्ति रूपिणी जो हो, मुझ पर कृपा करो, मुझ साधक पर। ऐसा बोलने के बाद आप इसको इस गोमुखी में ऐसे डाल दीजिए माला को, ठीक है। यहाँ से शुरू कीजिए पहले दाने से। पहले दाने से मान लीजिए आपने पूरा शुरू किया, अंत तक देखिए देखिए देखिए, जैसे मैं बढ़ाते जाता हूँ, पूरा 108 दाने आपने किए, 108 बार किया आपने। बाएं हाथ से छूना नहीं है, लेकिन मैं एक्सप्लेनेशन के लिए बता रहा हूँ। जब आप इस अंतिम दाने पे आ गए ना, यहाँ देखिए ये अंतिम दाना है, तो इसके बाद यह सुमेरु आता है, इसे हम गुरु बीट भी बोलते हैं। गुरु का लंघन नहीं कर सकते आप, अपने गुरु के शरीर के ऊपर से थोड़ी चले जाएंगे तो नहीं जा सकते। तो इसलिए हम इस माला को यहाँ से घुमा देते हैं, यहीं से देखिए, यहाँ ऐसे है ना, इसी जगह से घुमा दीजिए और इसको छू लीजिए। तो आपने पूरी माला कर दी। अब यहाँ से दूसरी बार आपको करना है, मान लीजिए एक बार फिर करना है, तो आपकी दो माला हो जाएगी, लेकिन माला ब्रीच नहीं हुई, उल्लंघन नहीं हुआ सुमेरु का, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो ऐसे करके आपको जप करना है। इस जप को करने की यह संपूर्ण विधि मैंने आपको बता दी। ऐसा करेंगे तो बहुत लाभ होगा। मुझे कितना लाभ हुआ यह तो मैं जानता हूँ। कुंडलिनी के सारे चक्र बैलेंस होने लगते हैं महामृत्युंजय करने से। बड़ी से बड़ी बीमारियां नष्ट हो जाती हैं, बड़ी से बड़ी इच्छा पूरी हो जाती है। और सबसे बड़ी इच्छा तो शिव भक्त जो होगा वही इतनी विधि से शिव की उपासना करेगा। इतना मेहनत, इतना कष्ट, अगर हम इसे कष्ट भी एक मिनट के लिए कह लें, वैसे तो कहना गलत होगा, लेकिन इतना ऑर्डियल, इतना टाइम लगाना, क्योंकि एक माला जपने में 45 मिनट तो लगेगा, तो इतनी विधि के साथ बैठ के अपने बिजी से स्केड्यूल में से इस समय में समय निकालना, यह तो वही कर सकता है जो शिव का भक्त होगा, और यह वही कर पाएगा जिस पर शिव प्रसन्न हो। सबसे यह होगा भी नहीं। मैंने देखा बहुत लोग शुरू करते हैं, छोड़ देते हैं। चलते फिरते प्लीज़ यह जप मत कीजिएगा, बड़ा बुरा होता है। बहुत लोग ना इस टीवी पे लगा देंगे, म्यूज़िक सिस्टम पे लगा देंगे, मोबाइल में लगा देंगे, सुनते रहेंगे। मंत्र के बारे में मना किया जाता है, मंत्र जोर से नहीं बोला जाता है, संवेद स्वर में बोला जाता है, सिर्फ आसन पर बैठकर चलते फिरते इन महामंत्रों का जप नहीं किया जाता है। ये जो वैदिक मंत्र हैं इनका जप नहीं होता है चलते फिरते या बिस्तर पर बैठकर नहीं होता है। बहुत लोग जो गले में माला पहनते हैं वही उतार के मंत्र जपने लगते हैं, वो माला अशुद्ध हो जाती है, उससे मंत्र नहीं जप सकते। उसके अपने फायदे हैं, अलग बात। शिव की कृपा होगी तभी आप मृत्युंजय साधना कर पाएंगे और लंबे समय तक कर पाएंगे। एक समय ऐसा जरूर आएगा जब शिव सामने होते हैं, तो उस क्षण के लिए आप यह साधना कीजिए। उस क्षण का अनुभव कैसा होता है यह जब आप वहाँ पहुँचेंगे तो आपको पता चल जाएगा। इससे अधिक मैं तो बोलने के लिए परमिटेड नहीं हूँ, गुरु की आज्ञा नहीं है कि इससे अधिक मैं कुछ भी बताऊँ, लेकिन बड़े सारे कुंडलिनी के अनुभव होते हैं, शक्ति जग जाती है, आपकी तीसरी आंख खुल जाती है, मन में अच्छे विचार आते हैं, आपके प्रति लोग आकर्षित होते हैं, दिव्य बन जाते हैं आप। मैंने कहा था ना, जीव के शिव बनने की यात्रा है मृत्युंजय साधना। तो आप पर शिव की कृपा हो, ऐसी मेरी प्रार्थना है शिव के चरणों में ही। अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें। रुद्राक्ष पर जो वीडियो मैंने बनाया है वह भी आपको दिख रहा होगा। इसके अलावा ज्योतिष के बड़े सारे वीडियोस हैं मेरे चैनल पे, आप चाहें तो उन्हें भी देख सकते हैं। हरि सबका कल्याण करें। हरि ओम।